पूरी जानकारी के लिए वीडियो एंड तक देखते रहिएगा तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं सबस्क्राइब करें हमारे चैनल आरोगे ग्यान को और साथ ही इस बेल आइकन को भी जरूर दबाएं नए वीडियो सबसे पहले पाने के लिए लिफ 52 मार्केट में दो रोप में अपलब्द है सिरप और टैबलेट अब कुछ लोग नफ्यूज हो जाते हैं कि वो टैबलेट लें या सिरप इन दोनों में से क्या बढ़िया है और किसे लेना ज़्यादा फाइदे मंद है मैं आपको बता दूँ कि ये दोनों सेम ही काम करते है और इन दोनों के फाइदे भी सेम है लेकिन बस फरक इतना है कि जो टैबलेट है वो थोड़ा स्लो काम करती है और सिरप थोड़ा फास्च काम करता है लेकिन दोनों के फाइदे सेम ही है और ये काम भी सेम ही करते है अब ये आपकी मरजी है कि आप इसे किस रूप में सेवन करना चाहते हैं टैबलेट या सिरप जो आपको अच्छा लगे आप उसका सेवन करिए दोनों के इंग्रीडेंट्स भी लगबग एक जैसे ही हैं और फाइदे भी अगर आप ली 52 सिरप के फाइदे जानना चाहते हैं तो मैंने उसके ओपर पहले से ही एक वीडियो बना दिया हुआ है आप उसे देख सकते हैं मैंने लिंक डिस्क्रिफशन में दे दिया है और अब मैं एक और कन्फियूजन दूर कर देता हूँ ली 52 टैबलेट और ली 52 डियस टैबलेट का कुछ लोग कन्फियूज हो जाते हैं कि इन दोनों में क्या फरक है और किसे लेना ज्यादा फाइदे मंद है मैं आपको बता दूँ कि इन दोनों में भी कुछ खासा फरक नहीं है दोनों के फाइदे सेम है लेकिन ली 52 डियस का मतलब है डबल स्ट्रोंग यानि कि जो ली 52 डियस टैबलेट है वो ज्यादा ताकतवर है ली 52 नॉर्मल टैबलेट के मकाबले ली 52 डियस की एक टैबलेट ली 52 नॉर्मल टैबलेट दो के बराबर है यानि कि वो डबल स्ट्रोंग है तो अब आप समझी गए होंगे ली 52 नॉर्मल और ली 52 DS टैबलेट में क्या फरक है तो अब बात कर लेते हैं इन दोनों के प्राइज के बारे में मैं आपको बता दू कि ली 52 DS का प्राइज है 130 रुपे उसमें आपको 60 टैबलेट मिल जाएंगी अगर इन दोनों का प्राइज कंपेर करें तो ली 52 नॉर्मल टैबलेट का प्राइज थोड़ा से कम है मैं आपको इसका भी प्राइज बता देता हूँ इस दोबा का प्राइज है 100 रुपे इसमें आपको 100 रुपे में 100 टैबलेट मिल जाएंगी और इस दोबा को आप ओनलाइन या किसी नई दिकी मेडिकल स्चोर से असानी से खरीज सकते हैं तो ये तो हो गई इसके प्राइज की बात अब हम इसे अंदर से ओपन करके भी देख लेते हैं मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये टैबलेट दिखने में कैसी हैं और उसके बाद हम इसके फायदों के बारे में बात करेंगे ये देखिए दिखने में ये कुछ ऐसी है डार्क रेड कलर है इनका और इनके ओपर हिमाले का लोगो भी लगा हुआ है आप देख सकते हैं मैं आपको ऐसे कर EEB से दिखा देता हूँ ये देखिए तो अब हम इसे वापस पैक कर देते हैं और बात कर लेते हैं इसके फ़ाइदों के बारे में तो चलिए अब मैं आपको इसके सबी फाइदों के बारे में भी बता देता हूँ LAY52 टैबलेट के 7 से भूख बढ़ती है अगर आपको भूख ना लगने की समस्या है तो आप इसका 7 कर सकते हैं भूख बढ़ाने के साथ साथ ये वजन बढ़ाने में भी मदद करती है इसके सेवन से लीवर भी मजबूत बनता है और लीवर सही तरीके से काम भी करता है और साथ ही ये लीवर की रक्षा भी करती है ये आपके पाच्चन तंतरों को भी मजबूत बनाती है अगर आपका पाचन तंतर मजबूत होगा तो आपका खाया पिया आपको अच्छे से लगेगा जिसे आपकी सेहत भी अच्छी होगी ये दवा आपके लीवर को विशेले तत्वों से भी बचाती है और विशेले तत्वों को लीवर से बाहर निकालने में मदद करती है अगर आप किसी बिमारी को ठीक करने के लिए बहुत से दिवाओं का सेवन करते हैं तो आपके लिवर को बहुत सा नुकसान होता है क्योंकि दिवाओं में बहुत से केमिकल्स होते हैं जो आपके लिवर को नुकसान पहुचाते हैं और आपके liever में विशेले तत्वों बढ़ जाते हैं ये द्वा उन विशेले तत्वों को बाहर निकालने में मदद करती है और लिवर को डे toksify करती है ये द्वा पीलिया में भी लाबढ़ायक है क्योंकि पीलिया हमारे लीवर को बहुत नुकसान पहुँचाता है इसलिए ली 52 का सेवन पीलिया में फाइदे मन्द है क्योंकि ये दवा हमारे लीवर को दुरूस्त करती है जिन लोगों को शराब ज़्यादा पीने से लीवर की समस्या हो जाती है उनके लिए भी ये दवा फाइदे मन्द है अगर आपको गैस की समस्या है तो भी आप ली 52 का सेवन कर सकते है गैस के साथ साथ ये कबज में भी रहा दलाने में मदद करती है जो लोग जिम जाते हैं और बोडी बिल्डिंग करते हैं उन लोगों के लिए भी ली 52 काफी फाइदे मन्द दवा है क्योंकि जिम जाने वाले लोग तरह तरह के सप्लिमेंट्स लेते हैं जिस वज़ा से उनके लिवर पर काफी प्रेशर पड़ता है इसलिए Leaf52 जिम जाने वाले लोगे के लिए फाइदे मन्दवा है ये दवा खून की कमी दूर करने में भी सहायता करती है इसके नीमस सेवन से आपका हिमोगलोबिन का स्टेर भी ठीक हो जाता है Leaf52 के सेवन से खून भी साफ होता है और साथ ही चैरे पर गलो आता है और इसके साथ ये पिंपल्स की समस्या भी ठीक करने में मदद करती है तो ये तो थे Leaf52 टैबलेट से होने वाले सभी फाइदे अब हम बात कर लेते हैं इससे होने वाले नुकसान के बारे में मैं आपको बता दूँ कि इस टैबलेट का कोई भी नुकसान नहीं है बस आप इसका सेवन उतनी ही मातरा में करें जितनी मातरा में बताया गया है अधिक मातरा में आप इसका सेवन ना करें बाकी और इसका कोई और नुकसान नहीं है क्योंकि ये द्वा पूरी तरह से ऐरुवेदिक है इसे बनाने में सभी ऐरुवेदिक इंग्रीडेंट्स के इस्तमाल किया गया है अगर आप इस द्वा के सभी इंग्रीडेंट्स जानना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिख लिए हुए हैं आप वहाँ से पढ़ लीजिएगा तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि लिख 52 टैबलेट का सेवन आपको कैसे करना है इसके सेवन की सही विदी क्या है पान साल से बड़े सभी छोटे बच्चों को हिमाले लिख 52 टैबलेट की एक एक गोली सुबा शाम खाना खाने के आदा खंटे बाद पानी के साथ देनी चाहिए और जो बड़े हैं यानि के ठारा साल से उपर हैं उन्हें दिन में दो दो गोलियां सुबा शाम अगर आपको ज़्यादा प्रोब्लम नहीं है तो एके गोली सुबा शाम खाना खाने के आधा गंटे बाद पानी के साथ लेनी चाहिए इस दवा का असर एक दो हफते में दिखाई दिना शुरू हो जाता है और इस दवा को आप कम से कम तीन महिने तक सेवन कर सकते हैं और अगर आपको ज़्यादा प्रोब्लम है तो आप डाक्टर से सला लेकर इसका सेवन ज़्यादा देर तक भी कर सकते हैं ये है इसके सेवन की सही विधी तो दोफ्तों आज आपने जाना हिमालेली 52 टैबलेट के क्या-क्या फायदे हैं और इसके सेवन की सही विदिक क्या है मैं आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए झाली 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 मैं और इसके सेवन की सही होगी है